नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। राजस्थान में शनिवार को एक सौ सतहत्तर नए पॉजिटिव केस सामने आए। इनमें से जयपुर में ही जिला जेल के 116 कैदियों समेत 122 मरीज मिले हैं। इनके अलावा डूंगरपुर में 21, उदयपुर में 9, जोधपुर भीलवाड़ा में छः छः, अजमेर में चार, सिरोही में दो, चित्तौड़गढ़, बाड़मेर, पाली, सिरोही, कोटा, झुंझुनू, भरतपुर में एक एक संक्रमित मिला है, जिसके बाद संक्रमितों का कुल आंकड़ा 4924 पर पहुंच गया है। राजस्थान के लिए राहत की बात यह है कि पिछले 24 घंटों में किसी संक्रमित की मौत नहीं हुई है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने निर्देश दिया है कि हॉट हॉटस्पॉट और कर्फ्यू एरिया को छोड़कर प्रदेश में एक जिले से दूसरे जिले में जाने वालों को 14 दिन के लिए क्वारंटाइन नहीं किया जाएगा। केवल उन्हीं लोगों को क्वारंटाइन करें जिनमें सर्दी, खांसी या जुकाम के लक्षण पाए गए हैं। राज्य सरकार ने स्टैम्प ड्यूटी पर सरचार्ज 10 परसेंट बढ़ाकर 30 परसेंट कर दिया है। सरकार ने इसी साल फरवरी में स्टैम्प ड्यूटी में एक परसेंट बढ़ाई की थी। यह आदेश तुरंत प्रभाव से लागू होगा, इसलिए 15 मई को पुरानी स्लैब में जितनी भी सेल डीड हुई है उन्हें फिर से वेरीफाई कराकर अंतर वसूली की जा सकती है। डूंगरपुर में शुक्रवार को मरीजों की संख्या 15 पहुंच गई है, जिनमें से दो साल की एक बच्ची भी है। अस्पताल के वार्ड में बच्ची की देखभाल उनके पिता कर रहे हैं, जबकि उनकी रिपोर्ट नेगेटिव है। पिता का कहना है कि मेरी इकलौती बेटी मेरे कलेजे का टुकड़ा है, कोरोना से संघर्ष में आखिरी सांस तक उनके साथ रहूंगा। जयपुर में राहत की बात है, यहाँ रिकवरी रेट जिले में 880 मरीज ठीक हो चुके हैं, जबकि 442 का इलाज चल रहा है। जिले में रामगंज में ही सत्तासी परसेंट मरीज यानी 500 लोग ठीक हो चुके हैं। यहाँ के सिर्फ चौहत्तर मरीज अस्पताल में भर्ती है।